उनकी पार्टी है, प्रेमचंद प्रजापति जी की पार्टी है, बाबूराम पाल जी की पार्टी है, अनिल चौहान जी की पार्टी है, रामसागर बिंद की पार्टी है, रामकर्ण कश्यप की पार्टी है और भारतीय समाज पार्टी है। ये आठ लोग मिलकर के हम लोगों ने भागीदारी संकल्प मोर्चा बनाया। और आप लोगों से भी मैंने कहा था कि इसमें और लोगों को हम ले आएंगे, तो और लोगों को भी हम ले आएंगे। और उसी कड़ी में हमारा प्रयास है कि इसको बढ़ाने के लिए, मोर्चे में और ताकत पैदा करने के लिए, तो बड़े भाई माननीय असदुद्दीन ओवैसी साहब से आज मुलाकात हमारी हुई है और ये भी आपके सामने उन्होंने बताया है कि हम भी मोर्चे में, जो हमारी सोच है कि शिक्षा स्वास्थ्य, दुनिया के तमाम देशों में गरीबों को अगर शिक्षा और स्वास्थ्य फ्री है तो उत्तर प्रदेश में भी शिक्षा और स्वास्थ्य फ्री होना चाहिए।
अरे राजू, राजू लाइट
इसके लिए हमारा मोर्चा कटिबद्ध है।
ये तो केजरीवाल भी कह रहे हैं।
आइए आइए।
कहने से और करने से तो बहुत अंतर है ना। मोदी जी ने तो कहा था ना कि दो करोड़ नौकरी देंगे और बारह करोड़ लोगों को नौकरी छीन लिया। मोदी जी ने कहा था कि देश बिकने नहीं दूंगा, रेलवे बेच दिया, बैंक बेच दिया, एल आई सी बेच दिया।
ऑन करो बेटा, ऑन करो लिखी, ऑन करो।
मोदी जी ने कहा था जी एस टी आएगी तो एक, एक देश होगा एक टैक्स, जी एस टी आ गई, बर्बाद कर दिया देश को, जी डी पी कहां चली गई, मुंह मुंह के बल धरती पे गिर गई। तो कहने से और करने से बड़ा अंतर है। चौहत्तर साल की आजादी में क्या हो रहा है,
रणबीर बाबू ये भी माइक पकड़ो, रणबीर बाबू ये पकड़ो।
राजभर साहब, राजभर साहब आपके
राजभर जी ये
अब
अलायंस का फेस,
बताएं,
सत्ता आने दीजिए ना।
राजभर साहब आपके अलायंस का
राजभर जी ये बताएं, आज गठबंधन पे चर्चा हुई है या गठबंधन आप लोग करके लड़ेंगे तय हो गया?
देखिए, पहली मुलाकात हमारी है, आप लोगों के सामने भाई ने बताया कि हम मोर्चे में मिलकर के हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
माइक नीचे करो भाई, thank you.
इस मोर्चे में और लोगों का प्रयास हो रहा है कि और लोग आवें। अब कौन कौन लोग आएंगे, जैसे आते रहेंगे हम आपको दिखाते रहेंगे।
किसी किसी
चेहरा कौन है इस अलायंस का? चेहरा कौन है?
देखिए, पहले हम लोग चुनाव मैदान में गए नहीं, सीट आई नहीं, तब तो चेहरा पूछने लगे
किसी बड़े दल से बातचीत होगी क्या?
हैं।
किसी बड़े दल से बातचीत करने की कोशिश होगी?
देखिए, सच्चाई तो ये है कि आज के तारीख में चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे कांग्रेस हो, अकेले अकेले किसी की कुवत नहीं है।
मतलब आप मानते हैं बी जे पी मजबूत है?
आज भी मजबूत है, बगैर मोर्चे के किसी की कुवत नहीं है कोई आगे बढ़ सके। जो सच्चाई उसको कह रहा हूं।
नहीं, ओवैसी साहब को बी जे पी की बी टीम कही जाती है, आप लोग उनके साथ
देखिए, ओवैसी को बी टीम कह सकते हैं इस नाते कि ओवैसी जी एक बड़ी ताकत है और बी जे पी ओवैसी जी से लड़ी है। पूरे देश में हैदराबाद के चुनाव को आपने देखा होगा तो पूरे टी वी पर आपके चैनलों पर सिर्फ बयान आता था, चाहे अमित शाह जी का आया हो, चाहे योगी जी का आया हो, चाहे किसी के नेता का बी जे पी का बयान आया, तो उनके बयान में सिर्फ ओवैसी जी थे।
दूसरा कोई नेता नहीं था। अब उसको आप क्या कहेंगे?
ठीक, बस खत्म। एक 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 सवाल ले ले बस, हो जाओ।
अरे कितना चलबा।
एक एक मिनट रुक जाओ अमित।
हाँ हाँ रोल है।
देखिए अरे सर इधर आई क्या पकड़ के लेके इधर आए हैं
आप ये बताइए कि वोट वोट कटवा है क्या? वोट कटवा है क्या? वोट कटवा है, ऐसा आरोप है भारतीय जनता पार्टी का।
तो यार क्या कहते हैं।
देखिए, कल तक वोट कटवा भारतीय जनता पार्टी भी थी, वो टिकट लेके घूमते थे, कोई चुनाव लड़ने को तैयार नहीं था उनकी पार्टी से। आज वो सत्ता में है तो कुछ भी कह सकते हैं। हमने भी वो दौर देखा है कि टिकट दे रहे थे लोग, फेंक के भाग रहे थे। आने दीजिए टाइम, बाईस आने दीजिए ना,
भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि om prkash rajbhar ओवैसी वोट काटने आए हैं। समाजवादी पार्टी भी आरोप लगा रही है।
लगाने दीजिए। क्यों उनको परेशानी किस बात का है?
परेशानी है कि चुनाव जीतना है ना सबको, तो जब वोट कट जाएगा तो जीतेगा कौन?
किसको काहे परेशान है वो लोग? हमको मान ले वोट कटवा, हम अगर अपना वोट इकट्ठा कर लें, ओवैसी जी अपना वोट इकट्ठा कर लें, राजभर जी अपना कर लें, कुशवाहा जी अपना कर लें, पटेल जी अपना कर लें, चौहान जी, बिंद जी, पाल जी, सब लोग अपना अपना वोट काट के इकट्ठा कर लें, तो कौन जीतेगा? हमारा मोर्चा जीतेगा।
विपक्ष का आरोप है कि आप भारतीय जनता पार्टी के हाथ में ओवैसी खेल रहे हैं और om prkash rajbhar भी खेल रहे हैं।
ये तो कल तक हमको बसपा के लोग कहते थे कि सपा के लिए काम करते हैं, जब सपा का नुकसान होने लगा तो बसपा के लोग कहने लगे। ये तो चलता रहेगा।
नहीं तो आपकी वजह से विपक्ष का नुकसान है।
नहीं, किसी का नुकसान नहीं, हमारा फायदा है।
समाजवादी पार्टी हो, कांग्रेस हो, सबका आरोप है कि आप भारतीय जनता पार्टी के हाथ में खेल रहे हैं, लेकिन आप तो खेलने वाले नहीं हैं।
किसी किसी आपने देखा कि मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ सत्ता में था और सत्ता में रह करके गरीब, कमजोर, पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक की लड़ाई लड़ा। जब वहां सफलता नहीं मिली तो मैंने इस्तीफा देके चलाया। अब इससे बड़ा प्रमाण क्या दे सकता हूं?
ओवैसी ने पांच सीटें काटकर वहां जो एन डी ए को जिताया है, ये आरोप लगाया जा रहा है कि अब दो हज़ार बाईस में यही करने आ गए।
ये गलत ये ये गलत बात है। अगर वहां तेजस्वी जी, उपेंद्र कुशवाहा को, om prkash rajbhar को, ओवैसी जी को, मायावती जी को साथ ले लिए होते तो दो सौ सीट जीतते। उनके ऊपर उंगली क्यों नहीं उठ रही है?
तो इतनी अच्छी सरकार यहां चल रही है, सुशासन की सरकार चल रही है, तो है?
कुशासन कहिए, कुशासन। अपराधी को बचाने के लिए पाल की हत्या होती है बलिया में, जो अपराधी दिन में गोली मारता है उसको पूरी सरकार बचाने में लग जाती है।
कानून व्यवस्था इतनी सुदृढ़ है, सुशासन की सरकार है, सरकार कह रही है, भाजपा कह रही है, ऐसे में ओवैसी और राजभर क्या करेंगे?
कहा भा, भाजपा कह रही है ना, भाजपा तो सही कह रही है। भाजपा के राज में एस पी छह लाख रुपया महीना रिश्वत मांगा, नहीं दिया तो गोली मार दिया। आज भी भाग रहा, फरार है वो एस पी। इनके राज में अपराधियों को बचाने के लिए जो हाथरस वाली घटना को देखिए, वहां अपराधियों को बचाने के लिए पूरी सरकार अपराधियों के साथ खड़ी थी।
राजभर जी बुरा मत मानिएगा, भारतीय जनता पार्टी के जो खिलाफी जो विपक्ष हैं वो कह रहे हैं कि आप लोगों ने कुछ ले लिया है भाजपा से, चार्टर्ड प्लेन, हेलीकॉप्टर, पैसा, धन।
अरे कोई कुछ दिया वो देता वो ठीक रहा।
आ जा भाई, आ जा, आ जा, आ जा।
लग रहा है आपको ये आरोप गलत है?
एक मिनट एक मिनट एक मिनट सर।
ये सब सरासर गलत है, ऐसा कुछ नहीं।
ठीक है,
आ जा, आ जा।
भैया रुक जाओ, थोड़ा सवाल ले लो।
हाँ।
जो भी आरोप।